अमबाला में जीला बाल सरंग्षन विभाक के टीम ने बधहाली में रह रहे लगभग 12 साल के एक बच्चे को उसके घर से रेस्क्यू करके अपने कबजे में ले लिया है जीला बाल सरंग्षन अधिकारी का कहना है कि बच्चे की मानसिक हालत ही सही इस्तिती से जानने के बताया जा रहा है कि बच्चे की मां की मौत के बाद से दोनों बाप बेटा इसी तरह से रहे रहे थे मां की मौत के बाद एक मासूम ऐसा तूट गया कि लगभग उसने अपना मांसिंग संतुलन ही खो दिया बुज़ूर्ग पिता ने होसला देने की कोशिश की लेकिन बच्चे की ऐसी हाला देकर पडोसियों ने चाइल्ड वेलफेर कमेटी को इसकी जानकारी दी कि यह बच्चा मांसिक रूप से कुछ परेशान है और यह नगन अवस्था में गलियों में घुमता है इसलिए इसका उपचार होना चाहिए बाद सरंशन अधिकारी के मुताब रहा है कि दो साल पहले ही इस बच्चे की मा की मौत हो गई उसके बाद से बच्चा स्कूल जाना छोड़ दिया और इस तरह से रहने लग गया यह भी पताया जा रहा है कि यह परिवार करीब 15 साल पहले अपनी प्रॉपर्टी बेच अंबाला केंट में रहने आया था तब स बच्चे के पडोसियों ने बताया कि बच्चे की मा का देहांत हो चुका है और उसका पिता भी काफी बुजूर्ग हो गया है बच्चे की मान सिखाला दिन बाद दिन बिगड़ती जा रही है जिस वजह से उसका जीवन अंदकार की ओर जा रहा है पडोसियों ने बताया कि सब्सक्राइब करता है और नंगा गूम था विग्यार कप्ड़े के अंडर भी इसमें अंडर गार भी इनियों और खाने पीने कि देख बाल बिलकुल नहीं हो रही थी और श्रॉड साथ पहले इसके मां जो है इसके ड़त हो गी थी उसके बाद यह जादे एकर सिब हो गया और बाप से कंट्रोल नहीं हो पारे थी और पहले था हमने दो तिन साल पहले तो हमने गुद्वारे से पंगलवारा से घाड़ी मुवाई थी वह साथ में दो मंदे भी आए थे उन्होंने को लजाने की कोशिच क इसके फादर नहीं मना करती है अब यह को फादर को माना शोड़ करती है तो तब उसने कहा हो कि इसको कहीं भेज़ो तो अब उसके जने की सेस्टमेंट कि अपने फिर यह एक आदमी से समलने वाला बच्चा नहीं था दो तिन बच्चा अधमियों ने उठा के उसको गड़ है जो अमबला कैंट एरिया का है और वो बिना कपड़ों के घर के बाहर गूंता रहता है वो कभी भी कपड़े नहीं पहनता और उसके फादर है जो बहुत से बुजर्ग है बहुत जादा बुजर्ग है उसके फैमिली में फादर और उसके इलावा कोई और नहीं है तो जो है उसके फादर को समझाया कि तेरे बच्चे की जिंदगी बन जाएगी जब हम अंदर गए जब हम एक हफता पहले भी गए थे हालात वही आज थे जो हफता पहले थे वहीं पर वहीं पर जो है वो यूरिन वगएर अपना पास करते थे तो हालात देखके मतलब ऐसा लग जाए था कि बच्चे को कोई बहुत जादा भयंकर बिमारी भी हो सकती है तो मामले की घंबीरता को देखते हुए आज हमने एक जॉइंट टीम बनाई थी जिसमें चाइड वर्फर कमेटी थी पुलिस डेपार्टमेंट था चाइड लाइन थी और हमारा डिपार्टमेंट चाइड प्रटेक्शन डेपार्टमेंट उस बच्चे को हमने बहुत मुश्किल से रेस्क्यू करवाया है क्योंकि बच्चा जो है वो बहुत जादा एग्रेसिव था स्टिंग में हमें यह लग रहा था कि बच्चे को शायद कोई मानसिक बीमारी हो सकती है अभी उस बच् प्रटेक्शन के लिए हम लोग इसको एक चाइड कर इंस्टूशन में शिफ्ट करेंगे वहाँ इस बच्चे की रेगुलर काउंसलिंग होगी इस बच्चे को सिरफ काउंसलिंग की जरुत है क्योंकि आसपास के लोगों ने यह बताया कि जब से इसकी मदर के डेथ हुई ह यह बच्चा परिशान रहने लग गया है और फादर इतना बुजर्ग है कि वह बच्चे की केर सही तरीके से नहीं कर सकता तो आज हमने बच्चे को अपनी कस्टडी में ले लिया है जाल पहले हुए है और जब से मा की डेथ हुई है तब से यह बच्चा ऐसी अर्कते कर रहा है घर लुए निकलता अगर नीकलता है तो बेना कपडे का निकलता है और मास जब उसके अभी परिवार में सिर्फ एक उसका फादर है जो बहुत जादा बज़र्ग है साइद वो पैदल ही जाके इसके लिए अपना ढबे से या किसी होटल से खाना लेके आता है और वो खाना जितना वो खा सकते हैं जितना बज जाता है वो ही पे रख देते हैं उसको बार न में बेच के यहां पर रहने लगया पिछले पंदरा साल से इसी मकान में वो रह रहा है